नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के नतीजों पर शरद पवार का बयान, कहा लोगों ने हमें विपक्ष में बैठने और सरकार बनाने का अवसर दिया। जी हां, राष्ट्रवादी congress पार्टी यानी एनसीपी के अध्यक्ष शरद पवार ने कहा कि हमारी भूमिका यह है कि लोगों ने हमें विपक्ष में बैठने और सरकार बनाने का अवसर दिया है, हम अपना काम कुशलता से करेंगे। हरियाणा में सरकार बनाने के और करीब पहुंची बीजेपी, विधायक गोपाल कांडा ने दिया समर्थन। जी हां, हरियाणा विधानसभा चुनाव का रिजल्ट आने के बाद सूबे में सरकार बनाने के लिए उठापटक तेज हो गई है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर अब भी प्रदेश में दोबारा बीजेपी की सरकार लाने में लगे हुए हैं। इसी बीच लोकहित पार्टी के कैंडिडेट गोपाल कांडा ने भी भारतीय जनता पार्टी को अपना समर्थन देने का निर्णय लिया है। गोपाल कांडा ने सिरसा विधानसभा सीट से निर्दलीय उम्मीदवार गोकुल सेतिया को 602 मतों से मात देते हुए विजय हासिल की है। जेल में मनेगी चिदम्बरम की दिवाली, सीबीआई ने भी दाखिल की समीक्षा याचिका। जी हां, दिल्ली की विशेष अदालत ने आईएनएक्स मीडिया मनी लॉन्ड्रिंग मामले में वरिष्ठ congress नेता पी चिदम्बरम की ईडी हिरासत अवधि 30 अक्टूबर तक बढ़ा दी है। जमानत नहीं मिलने से अब उन्हें दिवाली तक जेल में रहना पड़ेगा। आपको बता दें कि विशेष जज अजय कुमार कुहार ने गुरुवार को दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद ये फैसला सुरक्षित रख लिया। कोर्ट ने प्रवर्तन निदेशालय को चिदम्बरम से पूछताछ की इजाजत देते हुए यह भी निर्देश दिया कि जरूरी होने पर चिदम्बरम के स्वास्थ्य की जांच अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स में कराई जाए। अदालत ने कहा कि हिरासत की अन्य शर्तें पहले जैसी ही रहेंगी। जम्मू कश्मीर में शांतिपूर्ण बीडीसी चुनाव, लोकतंत्र में लोगों का अटूट विश्वास। जी हां, पीएम नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को जम्मू कश्मीर में हुए ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न होने पर कहा कि मुझे यह बताते हुए खुशी हो रही है कि जम्मू कश्मीर, लेह और लद्दाख में बीडीसी यानी ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से हुए। यह लोकतंत्र में लोगों के अटूट विश्वास और महत्व को दर्शाता है कि वे जमीनी स्तर के शासक के अनुरूप हैं। मस्जिदों के अंदर महिलाओं के प्रवेश न करने पर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से मांगा जवाब। जी हां, उच्चतम न्यायालय ने देश की सभी मस्जिदों में मुस्लिम महिलाओं को प्रवेश देने के अनुरोध संबंधी जनहित याचिका पर शुक्रवार को केंद्र सरकार से जवाब मांगा। प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई और न्यायमूर्ति एस ए बोबड़े और न्यायमूर्ति एस ए नजीर की पीठ ने मस्जिदों में महिलाओं के प्रवेश देने का अनुरोध करने वाली याचिका पर केंद्रीय विधि एवं न्याय मंत्रालय तथा अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय को नोटिस जारी किया है।
विधानसभा उपचुनाव में 17 राज्यों की इक्यावन सीटों में से भाजपा ने 15 जीती, चार गंवाई। जी हां, देश की 17 राज्यों की इक्यावन विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव में भाजपा को कुल 15 सीटें हासिल हुई हैं, जबकि एनडीए 21 सीटें जीती हैं। वहीं यूपीए को 13 सीटों पर फतह मिली है। इसके अलावा 17 सीटें अन्य क्षेत्रीय पार्टियों ने जीती हैं। भाजपा ने सर्वाधिक सात सीटें उत्तर प्रदेश में जीती हैं। भाजपा कल चुनेगी विधायक दल का नेता, हरियाणा प्रभारी बोले, सरकार बनाने को राज्यपाल से मिलेंगे। जी हां, भाजपा के हरियाणा प्रभारी अनिल जैन ने कहा कि चंडीगढ़ में कल सुबह 11 बजे विधायक दल की बैठक होगी। बैठक में समीक्षक के रूप में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और महासचिव अरुण सिंह मौजूद होंगे। उन्होंने बताया कि विधायक दल का नेता कल चुना जाएगा, इसके बाद हम हरियाणा में सरकार बनाने के लिए राज्यपाल से मिलेंगे। महाराष्ट्र में भावी सीएम आदित्य ठाकरे के लगे पोस्टर, शिवसेना बोली उन्माद नहीं वरना खत्म हो जाओगे। जी हां, महाराष्ट्र की दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों पर हुए चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। 2014 के विधानसभा चुनाव की तुलना में भाजपा को राज्य में कम सीटों पर जीत हासिल हुई है, जिसे लेकर शिवसेना ने उस पर जमकर हमला बोला है। अपने मुखपत्र सामना के संपादकीय में शिवसेना का कहना है कि यह महज जनादेश नहीं है। इसी बीच महाराष्ट्र के में शिवसेना के समर्थकों ने एक पोस्टर लगाया है, जिसमें आदित्य ठाकरे को राज्य के भावी मुख्यमंत्री के तौर पर दिखाया गया है। वे वर्ली से विधानसभा सीट जीते हैं। सामना में पार्टी ने लिखा कि महाराष्ट्र की जनता का रुझान सीधा और साफ है, अति नहीं, उन्माद नहीं, वरना खत्म हो जाओगे। ऐसा जनादेश ईवीएम की मशीन से बाहर आया है। मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को आखिरी समय तक यह आत्मविश्वास था कि ईवीएम से केवल कमल ही बाहर आएगा, मगर एक में से तिरसठ सीटों पर कमल नहीं खिला। लोकसभा के मुकाबले विधानसभा चुनाव में केवल चार महीनों में घटा एनडीए का वोट प्रतिशत। जी हां, लोकसभा चुनाव के पांच महीने के भीतर ही हरियाणा और महाराष्ट्र में हुए विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए का वोट प्रतिशत कम हुआ है। इसी के साथ हरियाणा में भाजपा को पिछली बार की तुलना में सात और महाराष्ट्र में सत्रह सीटों का नुकसान उठाना पड़ा है। 2019 के लोकसभा से लेकर विधानसभा चुनाव के बीच सबसे ज्यादा नुकसान भाजपा को हरियाणा में उठाना पड़ा है, जहां उसका वोट शेयर 22 प्रतिशत तक गिर गया है, जबकि लोकसभा चुनाव में पार्टी ने अंठावन प्रतिशत वोट शेयर के साथ राज्य की सभी 10 लोकसभा सीटों पर क्लीन स्वीप किया था।